असलाम अलेकम विल्कम टू यूटूब में चानल चिकन हंडी दम बिर्यानी बनी देखी रेसिपी है अल्ला क्या क्या खुब्सूरत माशालला अलहम्दिल्ला क्या जबड़तस बनी खुले खुले चावाल जब मसालेदार चट पटी क्या बेहत्रिन बनी लाच जवाब यह रेसिपी आप भी बनाएए कखाये कामेंट करिएशेर करिये सस्क्राइब करिए सबपोर्ट करिए वमारी चैनल को अगे बढ़ेएस पोट करि प्लीज स्सक्राइब करी थीकि लाच जवाब बनी वोटल रिष्टर औरण से भी अच्छी बनेगी है, इस तरीख से, आदा किलर चिकन, चिकन लेख पे इसको कट, कट लगाना इसको, यह मसाले, दो चमच, लाल मर्च, आहा, तेस तेस, हरी मेर, लाल मर्च, आदी चमच, अल्दी, देसी लाल मर्च, यह तेस, लमाक, दर चमच, गरम मसाला, सुका, दलचिनी, शाइजीरा, लवंग, इलाइची, यह पिरियनी मसाला, यह गरम मसाला, मार्शल, फ्रेश अदरकले से, दो चमच, आदा निमू, चट पटा, कटा, कटा, निमू, आदा चमच, आदा, सारी, आदा निमू, 125 ग्राम, कट, थैं, ऐसा, मिक्स करी, मसाला, पुरा, गोष में, मिल जाना है, चट पटा बनना मसाला है, था, हमसे गोष, चट पटा हो जाना, आदा घंटा मैगनेट करके रख देना से, आदा घंटा के बाद प्यास, पहले निया दलना, मिला कर मसाला रखने के बाद आदा घंटा के बाद प्यास दे, दिखिए ये, बस्मती रैस, बेगम बस्मती रैस आईए, आदी किलो, तिन पानी में अच्छा से ठोकर रख देना, वाश एकदम साफ, इसको घसना नहीं, हलका से मिला, हलके हातों से मुला हाया, फुलों के तरह हिला कर दो देना से, दिखिए ऐसा, इस तरह हिला कर पानी फेक देना से, ज्यादा कुस्ती करेंगे तो चावल तुट जाते से, नालमार दिखिए प्यास, तीम डली मुडियम प्यास कटिंग लेना से, भारिक से, लेयर लेयर, चप्टे चप्टे प्यास अच्छा से, भारिक चॉप कर देना से, फटा फट कटिंग लेना, रोते रोते बिर्यानी ने बनाना, हस्ते हस्ते बनाना, खाने में बहुत मज़ा आदो, अंखा में आसु आ जारे, दीखिए खुली बर्तन लेलेना, पानी, खुले बर्तन में दो लीटर पानी लेलो, शाही जीरा, इलाइची, खुले बर्तन में पकाना, अच्छे खुले बन्ते हैं नमय टेश्ट के साब सा सॉ जबंा मचैलियों के तरह तीरने चावल क्ले क्ले बंते से हरे मिर्च कुझ्मिरपदीना है हुआ, कुझ एल दा कॉपटा ही है, आदा दा नेम्वू अखनी में आदा नेम्वू चावल में आदानेम्वू चटपटी बनीए दिखिए भूत लाजवाब बनीए आप भी बनाईए धाइं का रायता बनारी दिखिए नमाग टेस्ट के साफ से नमक दालना गाजार प्यास हरी मिष्च हरा धनिया कुद्मीर फुदिना हिला कर अच्छा सा रख देना गिरियाने के साथ सब भूत सब बड अरतस लाजवाब दिखता है उसके साथ में मसालाओं का सालन नहीं धहीं एच्छी लगती किसी को मसालाओं का सालन यह तो चटपटी है ना धहीं काफी है इसके लिए बत दीके मच्छें के जैसा तीर नहीं चावा इस तरीके से बनाना खुल ले खुल ले गड़ता नो तले ले ले लेना तले भी प्यास नीचे दो चमाच टेल दो चमाच घी तेल में प्यास तली में मसाला सट कर लेना हंडी में देखिए इस तरीके से अच्छा सा सट कर लेके देखिए सट कर लेके हरा देनिया दाल देना कोत्मेर पुदीन तले भी प्यास अरे रे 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 देखिए हंडी फूड़ी जाएंगी गुस्सा उस पर आजा रा प्यास का गुस्सा देखिए इस तरीके से दाल देना असमाँ चावाल सेवेंटी पर्सेंट कुक हो जाना इसका लेर पाई लेर डाल लेना प्यास तल भी प्यास तेल तेल में घी मिक्स करना अब जरूरत ने पड़ती इसमें ही कुछ बहती रहती हरा मसाला कुट मेर पुदेना पूरी हंड़ी भर देना हंड़ी में फुल बना लेना सारी चावाल दाल देना केसर कलर दालना अफ्शनल है अपन दाल भी सकते स्किप भी कर सकते आप लोग किसी को नहीं है तो स्किप कर सकते एक दम सब बड़तस देखे खुले खुले चावाल बिरयानी दम पे देने के लिए रेडी होगी मैं पानी आ रहा किसी को देखे इस तरीक से बनाई या आप भी खाये कामेंट करिए शेर करिए सास्क्राइब करिए लाज जवाब भुत्सब परदस बनी नार्मल वोगने में से अच्छी हंडी में लगती हंडी की टेस्ट देखे आप बनाकर हंडी दम चिकन पिरयानी इस तरीक से बनाई या आप भुत्ला जवाब चटपटी भुत्स बड़तस बनी सच में आप लोग बनाकर कामेट करिए कैसी भी नहीं जबदस हम लोग इन जय करें बनाकर खाये आप भी बनाई है खाये आप भी बनाई है कामेंट में बताई है कैसी बनी कैसी लगी आपको रिसेपन अला आफीज दुआ में याद रखना अन्शाला